Hello and welcome to Naukri Study. स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Naukri Study में। तो खाद्य आपूर्ति विभाग में बहाली होगी, झारखंड से ये न्यूज़ निकल कर आ रही है। हिंदुस्तान जॉब आज के डेट के न्यूज़पेपर की नोटिस है। तो झारखंड खाद्य आपूर्ति विभाग में छः सौ उनतीस पदों पर बहाली होगी। करीब 11 साल बाद विभाग में इतने बड़े पैमाने पर बहाली की जा रही है। इन पदों पर झारखंड लोक सेवा आयोग यानी कि jpsc और कर्मचारी चयन आयोग jssc के माध्यम से नियुक्ति होगी। मंगलवार को बोर्ड की बैठक में विभागीय सचिव ने इन रिक्त पदों पर बहाली करने के लिए अपनी सहमति दे दी है। आने की बोर्ड के द्वारा सहमति मिल गई है और आगे कार्रवाई करते हुए नियमानुसार विभिन्न विभागों से अनुमति लेकर याचिका आयोग के पास भेजा जाएगा और इन पदों के प्रबंध निदेशक से लेकर प्रबंध निदेशक जनरल मैनेजर से लेकर मैनेजिंग डायरेक्टर से लेकर कर्मचारी चतुर्थवर्गीय कर्मचारी तक का चयन किया जाना है। विभाग के वरिष्ठ पदाधिकारी ने बताया कि कर्मचारियों के काफ़ी पद रिक्त हैं। शुरुआत में दो सौ चौवन कर्मचारी थे, जिसमें से लगातार लोग सेवानिवृत्त होते गए और पदों की संख्या कम होती गई। नियमित व अनुबंध दोनों टाइप के यहाँ पर बहाली होने वाली है। पाँच सौ चौरानवे पदों पर नियमित नियुक्ति होगी, परमानेंट होगी। वहीं 35 पदों पर अनुबंध पर नियुक्ति होगी जो कि फोर्थ ग्रेड की होगी, जो कि आउटसोर्स के माध्यम से इसमें बहाली की जाएगी। सहायक प्रबंधक के प्रबंधक के लिए सबसे ज़्यादा 270 पद स्वीकृत किए गए हैं। आप देख सकते हैं एजीएम के लिए 270 पद है, डीएम के लिए 24 पद है, अकाउंटेंट के लिए 300 पद है और अनुबंध पर 35 पदों पर बहाली की जाएगी। पाँच सौ चौरानवे पदों पर एजीएम, डीएम और अकाउंटेंट की नियुक्ति होगी और 35 पदों पर चतुर्थवर्गीय कर्मचारी की। यानी कि यहाँ से कुछ पद जो हैं एजीएम और डीएम के पद jpsc से आ सकते हैं और अकाउंटेंट के जो 300 पद हैं ये jssc से आ सकते हैं। बाकी अनुबंध पर जो पद हैं 35 वो आउटसोर्स के माध्यम से कोई कंपनी इस पर ठेका लेगी और यहाँ पे अपने आदमियों को रखवाएगी। तो उसमें तो ज़्यादा लोग अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि आउटसोर्स वाले अपने माध्यम से लोगों को चुनते हैं, जबकि एजीएम, डीएम और अकाउंटेंट jpsc और jssc से बहाली होगी। और इस प्रकार से एक खुशखबरी है कैंडिडेट्स के लिए, सभी स्टूडेंट्स झारखंड के लोगों के लिए, क्योंकि ये बहाली अगर आती है jpsc सेवन्थ में ऐड होती है या फिर jssc इसके लिए अलग से विज्ञापन निकालता है तो एक मौका मिल जाता है हम लोगों के पास तैयारी करने के लिए। तो इस प्रकार से लगातार जितने भी अपडेट्स झारखंड से न्यूज़ जॉब के आएंगे, साथ ही साथ jssc CGL की जो तैयारी चल रही है वो आप Naukri Study के प्लेलिस्ट jssc CGL 2019 में जाएं, वहाँ पे आपको Jharkhand करंट अफेयर्स, Jharkhand जीके और अन्य टॉपिक पर वीडियोस मिलेंगे, उसे देखें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching this video.